हलो डिफेंस आस्पिरेंट, ITBP आपको पताओगा इंडो-Tibetan Border Police जो के एक पार्ट है जैसे आपको पताओगा इंडिया में हमारे दो military forces होते हैं एक paramilitary forces एक military, military में army, navy और air force आते हैं, paramilitary में जैसे ITBP, SSB, CRP, CISF, BSF ये सारे चीज़े आता है और उसके बाद ITBP के एक पार्ट से इसको बोलते हैं, इंडो-Tibetan Border Police जिसकी वेकेंसी आया हुआ है और ये male and female दोनों के लिए इसमें eligible है, आप दोनों apply कर सकते हैं SI का post आया है, sub-inspector का head connectable का भी आया है, और connectable आप जिसके लिए भी qualification आपकी है, age है आप उसमें apply कर सकते हैं total 526 post आया हुआ है, 526 post आया है, online application form में आप इसको apply करेंगे जो सबसे पहला जो date का मैंने आपको clear कर देता है, post में थोड़ी बाद में बताऊंगा अगर अभी तक आपने telegram channel army sir official join नहीं किया है, तो join कर लिजिए और आपका जो date लेगा, 12 October के इसकी notification as per notification निकल चुका है 15 November से लेके 14 December, 15 November को ये open हो जाएगा, कहां आप apply करोगे, आप बहुत लोग भोशते हो देखें, यहाँ पर लिखा है भाई, यहाँ पर जाओगे तो सब कुछ आपको मिल जाएगा recruitment.itbppolish.nic.in, यहाँ पर आप जाओगे, 15 November से सुरू हो जाएगा, 16, 17 को apply कर देना 14 December इसका last date है, इससे पहले कर देना, बाद में आप सारे लोग comments करते हैं किसेर मेरा application feel नहीं हो रहा है, मेरा permit नहीं कटा, यह नहीं कटा, ओ नहीं कटा, लास दिन में, ऐसा नहीं करना, जैसे ही आपका application window खुल जाता है इस channel पर जब exam date आ जाएगे, मैं आपको बता दूँगा, ठीक है, application fees के अगर मैं बात कर लेता हूँ, general EWS OBC के लिए आपको 200 रुपिया देने होंगे, general EWS OBC head constable और constable post के लिए 100 रुपिया, SI के लिए 200 रुपिया, ACST के लिए कोई पैसा नहीं भाई है, 22 आप लोग, mode of permit आ 20 से लेके 25 साल तक SI आप दे सकते हो, जो SI की post है telecommunication में, आप 20 से लेके 25 तक दे सकते हो, लिकिन उसमें आपकी जो ACST है उसको 5 साल मिलेगा, जो OBC है 3 साल extend करके मिलेगा, इसमें कोई doubt नहीं रखना कि आपको age में छूट नहीं मिलेगा, age में छूट आपके लिए भी है, head constable के लिए 18 से लेके 25 साल तक आपका होना चाहिए, उसके बाद जो आपकी जिस काटेगरी में आते हैं, आपको age relaxation मिलेगा, उसके बाद constable के लिए 18 से लेके 23, यहाँ पर लिखाए 18 से लेके 23, अब यह calculation कैसा करोगे, 14, 12, 24 तक यह date से 25, 30 और 25, इससे ज्यादा नहीं होना चा जो की sub-inspector है, ठीके उसके लिए आपको vacancy जो चाहिए, BAC, BTEC और BCA, यह तिनों qualification चाहिए, उसके बाद head constable telecom के लिए 383 post है, जहाँ पर 12th pass with PCM, ITI, Diploma in Engineering, कुछ भी है, आप इसमें apply कर सकते हैं, constable telecom के लिए 51 post है, जिसमें सिफ आपको 10th pass चाहिए, कोई qualification नहीं ठीक है, यहाँ पर post का मैं आपको variation बता देता हूं, किस लोग के लिए कितने post हैं, देखिए, All India Vacancy है, आप किसी भी राज्य से आप इसको apply कर सकते हैं, male है, female है, आप apply कर सकती है, sub-inspector telecommunication male के लिए, general में 31 post है, SC के लिए 12, ST के लिए 6, OBC के लिए 21, EWS के लिए 8, total 78 post है, boys के लिए, sub-inspector telecommunication female के लिए, general में 6, SC में 2, ST में 1, OBC में 4, और EWS में 1, total 14 post है, तो total आपका 92 post यहाँ पर हो जाएगा, SI के लिए, ठीक है, अब आते है, head conestable में male के लिए, आपका 123, general के लिए, ST के लिए 50, ST के लिए 26, OBC के लिए 90, EWS के लिए 36, total आपका 325 post है, head conestable female के के लिए, 22 है, general के लिए, SC है, 9, ST है, 5, OBC है, 16, EWS है, 6, तो बेकिन्स हो जाएगा, आपका total 58, total 383 post आपका हो जाएगा, यहाँ पर कौन सी post हो जाएगा, head conestable telecommunication, आप आते है, constable, देखें, यहाँ आप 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 गन्फ्यूज हो रहे हैं, मैं बार बार आपको बोल रहा और उसके उपर से आपका जो head conestable telecommunication है, उसकी जो salary है, 45 से लेके 50 के आसपास होगा, 40 से लेके 50,000 के अंदर अंदर आपकी आजाएगा, और उसके बाहर आपके SI की देखो, तो 60 से लेके 70 के अंदर यह आपको मिल जाएगे, ठीक है, उसके बाद constable telecommunication mail में, 19 आपका UR में रहेगा, 19, 7 आपका SC में, और उसके बाद ST में 2, OBC में 11, और EWS में 5, total 44 post है, constable female में 3 आपके रहेगा, general में 1 रहेगा, आपका SC में, ST में 0, OBC में 2, और EWS में 1, total आपका 44 post रहेगा mail के लिए, और 7 post रहेगा female के लिए, तो total 51 post रहेगा, यहाँ पर आपकी constable में, ठीक है, समझ गए न, salary में सिफ फरक है, और जो constable telecommunication में, आपको कोई भी qualification, मतलब extra qualification कुछ भी नहीं चाहिए, तो आप इसमें apply कर सकते हैं, बिंदास, अब आते हैं, selection process के उपर, selection process देखिए, पहले आपकी routine examination होगा, पहले क्या होगा, आपका routine होगा, तो routine के लिए, आप लोग बह दिसेंबर में form खतम हो रहा है, तो January में आपकी इसका exam होगा, तो आपके लिए कहीं न, कहीं न, November, December और January आपके हाथ में, आपके सही strategic और smart studies के साथ आप follow करेंगे, books बगरे, और जो online platform से guide discipline follow करेंगे, तो कहीं न, कहीं आपकी, वो routine निकल जाएगा, और एक बार रीटिन न टेस्ट के बारे में नहीं पता आपके हाई, 28 वगरा कितने कितने चाहिए, तो आप नीचे comment कर लेना, मैं आपको reply कर दोगा, बाकि आपकी और भी कुछ doubt है, आपके इसका जो PDF है, ऑफिशरी PDF में आपको डाल दोगा, आर्मी साथ टेलिग्राम चैनल पर वहाँ से download करके द